अब घंटों का काम मिनटों में होगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vandana ki rasoi में। आज हम बना रहे हैं बिना गूथे बिना बेले आटा का roti, जिसे आप बहुत आसानी से बना सकते हैं। इतना सॉफ्ट कि इसे कोई भी खा ले और सबका पसंदीदा बन जाए। तो चलिए इसे फटाफट बनाते हैं। आज हम गेहूँ के आटे से बना रहे हैं roti, बहुत ही नरम एकदम सॉफ्ट। इसमें डालेंगे अजवाइन और नमक, थोड़ा सा डाल दीजिएगा धनिया। अगर आप इसे धनिया नहीं डालना चाहते तो बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। आज हम बस ऐसे ही थोड़ा सा फ्लेवरफुल के लिए बना रहे हैं। तो धनिया डालने के बाद हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और हाँ, अगर आपको गार्लिक paratha बनाना है तो यहाँ पे गार्लिक डाल सकते हैं थोड़ा सा, या फिर आपके aniyan डालना है तो आप aniyan भी डाल सकते हैं। aniyan paratha भी ऐसे ही बनता है। एक कप पानी ले लिए हैं और हाँ, पानी को थोड़ा थोड़ा आप ध्यान से डालिएगा और इस तरीके से हमें मिलाते हुए पानी को डालना है और एक बैटर बनाना है। तो हमने एक कप, जिस कप से आटा लिया था उसी कप से पानी लिया है। और देखिए आटा कभी-कभी मोटा पतला होता है तो हमने एक कप पानी डाल दिया है, क्योंकि ये आटा जो है पानी सोख कर रहा है। और हमने दूसरा कप ले लिया है। अगर आप अपने आटा के हिसाब से पानी डालिएगा, कंसिस्टेंसी देख लीजिए, आप प्रॉपर देख लेंगे तो उस तरीके से बना लेंगे। तो यहाँ पे हमने थोड़ा-थोड़ा पानी करके इसका एक घोल बनाना है। तो इसमें लम्स बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, आ, हमें इसे इस तरीके से मिलाते रहना है। और लीजिए दो कप पानी लग गया है और इसका एक स्मूथ सा बैटर बनके कंप्लीट है। टोटल हमने दो कप पानी डाला है। इसका थोड़ा सा ध्यान में रख के बनाइएगा, ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा लिक्विड भी नहीं होना चाहिए। तो एकदम परफेक्ट है। इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ते हैं। 10 मिनट के बाद इसे एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे हमने ले लिया है एक चम्मच और इसकी सहायता से हमने इस तरीके से कितना स्मूथ बैटर हो गया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई लेंगे। आज हम कढ़ाई में बना रहे हैं, आप चाहे तो तवे पे भी बना सकते हैं। और कढ़ाई में बना रहे हैं तो इसे तेल लगाएंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे एक कलछी भर के बैटर। हमने थोड़ा बड़ा साइज़ का बना रहे हैं तो छोटा बड़ा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और थोड़ा सा घुमा लेंगे और कढ़ाई को टेढ़ा करके सीधा करके इसे सेक लेंगे। और गैस को यहाँ पे हमें हाई टू मीडियम कर देना है। उसके बाद ऊपर से थोड़ा सा घी या बटर आप लगा सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा घी हमने ले लिया है, वो ये बिल्कुल ऑप्शनल है घी, अगर आप चाहे तो इसे ऐसे ही सेक सकते हैं। घी डालने से और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस हमें इसे उलटते पलटते हुए अच्छे से पका लेना है, यानी कि सेक लेना है। तो ये जो हमारा कढ़ाई है ये नॉन स्टिक है, तो थोड़ा सा पुराना हो गया है तो इसकी वजह से चिपक गया था। अगर आप प्योर नॉन स्टिक कढ़ाई या तवा लेंगे ना तो इसे बिल्कुल नहीं चिपकेगा और बहुत ईजिली paratha या roti बनके तैयार हो जाएगा। तो लीजिए हमारा बहुत ही प्यारा सा एकदम सॉफ्ट roti बनके तैयार है। इसे आप कैसे भी फोल्ड करिए, बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, ये बिल्कुल क्रैक नहीं आएगा और ये पूरा दिन इसी तरीके से एकदम मुलायम नरम रहेगा। देख के ही समझ में आ रहा होगा कितना पतला, कितना नरम, इतना मुलायम बना हुआ है। तो नॉर्मली हमारे घर में इस तरीके का रोटियाँ बनता है तो इसे आप देखेंगे तो शाम तक कड़क हो जाता है। सुबह तो नरम रहता है लेकिन कड़क हो जाता है। लेकिन ये roti जो है इसे आप पूरा दिन ऐसे ही रखिए, बिल्कुल कड़क नहीं होगा और एकदम मुँह में जाते घुल जाने वाला रोटियाँ है, एकदम सॉफ्ट बनता है। तो गाइस मैं बता दूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी दूसरे।